दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग अपनी सीरीज को आगे बढ़ाते हुए पोएट एडमंड स्पेंसर की लाइफ से जुड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को डिस्कस करेंगे। देखो, ये एलिजाबेथन एज के इंपॉर्टेंट पोएट्स थे, ये इंपॉर्टेंट ड्रामेटिस्ट थे, जिनको सेपरेटली डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है, जो आज की इस वीडियो में हम लोग करेंगे। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूँ इस वीडियो के एंड में।
देखो, इस वीडियो में हम सिर्फ और सिर्फ एडमंड स्पेंसर की बात करेंगे। 1552 में इनका बर्थ हुआ था, जन्म हुआ था, और चार्ल्स लैम्ब ने इनको पोएट्स पोएट बोला था। सबसे पहला फैक्ट आपको ध्यान में रखना है, चार्ल्स लैम्ब ने इनको पोएट्स पोएट बोला था, मतलब कवियों के कवि। एलिजाबेथ बॉयल जो थी, जिनके लिए इन्होंने अमोरेटी सोनेट्स को लिखा है, वो इनकी सेकंड वाइफ थी। ये बेसिकली आयरलैंड के रहने वाले थे दोस्तों, आयरलैंड छोड़कर आए थे इंग्लैंड। बेन जॉनसन का कहना था कि ये 46 की एज में गुजर गए थे रोटी की कमी के कारण। Spenser died at the age of 46 for the want of bread. C S Lewis ने इनके लिए कहा है, Spenser was not one of the great sonneteers, मतलब उस एज के जो ग्रेट सोनेट लिखने वाले थे स्पेंसर उनमें से एक नहीं थे। जॉन ड्राइडन ने विलियम शेक्सपियर और एडमंड स्पेंसर का कंपैरिजन करते हुए ऐसा कहा है कि Shakespeare himself might not have achieved so much if Spenser had not lived and laboured. William Butler Yeats ने स्पेंसर को द फर्स्ट सैलरीड मॉरलिस्ट बोला है, जबकि मिल्टन ने अपने वर्क एरोपेजिटिका में इनको सेज और सीरियस पोएट कहा है। अलेक्जेंडर पोप कहते हैं कि स्पेंसर एक ऐसी मिस्ट्रेस है जिसके फॉल्ट्स हमें दिखते हैं, लेकिन फिर भी हम उसे प्यार करते हैं। A mistress whose faults we see but love her with them all. William Wordsworth Prelude की बुक 3 में लिखते हैं, sweet Spenser moving through his clouded heaven with a moon's beauty and moon soft face. जबकि जेम्स थॉम्सन ने तो स्पेंसर को अपना मास्टर कहा है, माय मास्टर स्पेंसर कहकर। उसी स्पेंसर की आज हम बात करने जा रहे हैं। ये सब इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको नोट करते हुए चलने चाहिए कि किस राइटर ने स्पेंसर के लिए क्या बोला। इनका सबसे फेमस वर्क है फेयरी क्वीन। ये इनका मास्टरपीस वर्क है जिसके अंदर इन्होंने स्पेंसेरियन स्टेंजा का यूज़ किया था। स्पेंसेरियन स्टेंजा की राइम स्कीम क्या होती थी? A B A B B C B C C.
नौ लाइनों का ये स्टेंजा होता था।
और अब से पहले जो राइटर्स किंग आर्थर की कहानी सुनाते आ रहे थे, वही कहानी इन्होंने सुनाई है इन सारी बुक्स के अंदर किंग आर्थर की कहानी। इस वर्क की पहली तीन बुक्स जो थी वो 1590 में पब्लिश हुई थी। उसके बाद बाद की छह बुक्स जो थी वो 1596 में पब्लिश हुई थी। एक्चुअली इस वर्क को 24 बुक्स में लिखने का प्लान किया था इन्होंने, लेकिन वो कभी कंप्लीट ही नहीं हो पाई। जैसे चौसर की कैंटरबरी टेल्स कभी कंप्लीट नहीं हो पाई, वैसे ही इस बुक का जो फर्स्ट इंट्रोडक्टरी पार्ट है वो सर वॉल्टर रॉली को लिखा गया था। दोस्तों, कई सारी हिस्ट्री की वीडियो में मैंने आपको बताया है कि सर वॉल्टर रॉली का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल था उस टाइम पर, उस एज में। जॉन ड्राइडन ने इस वर्क के ऊपर कमेंट किया है लैक ऑफ यूनिटी, कि इस वर्क में यूनिटी की कमी है। एक तरह से इसको ऐसा भी कहा जाता है कि क्वीन एलिजाबेथ की तारीफ में ये वर्क लिखा गया था। जो इसमें कैरेक्टर है ग्लोरियाना, वो क्वीन एलिजाबेथ का कैरेक्टर है, उनको प्लीज करने के लिए वर्क लिखा गया था। स्पेंसर ने अपने इस वर्क को अ डार्क कंसीट कहा है। इस वर्क में सात बुक्स के जो सातों नाइट्स हैं उनके नाम इस तरह से हैं। हर नाइट के साथ में एक वर्च्यू जुड़ी हुई है और इन वर्च्यूज का सोर्स माना जाता है एरिस्टोटल को। ये एरिस्टोटल से ये वर्च्यूज उठाई गई थी। वैसे मैं फेयरी क्वीन की फर्स्ट बुक की समरी डिस्कस कर चुका हूँ, कभी हो सका तो लाइन बाय लाइन भी डिस्कस करूंगा, जिसमें रेड क्रॉस नाइट और ऊना की कहानी थी। रेड क्रॉस नाइट जो होलीनेस ऑफ एंग्लिकन चर्च को रिप्रेजेंट करता है। फेयरी क्वीन के बाद इनका सबसे इंपॉर्टेंट वर्क माना जाता है अमोरेटी सोनेट्स 1595 का वर्क, जिसको विलियम पॉन्सनबी ने पब्लिश किया था। अमोरेटी एक इटालियन वर्ड है जिसका मतलब होता है लिटिल लव गिफ्ट या फिर लिटिल लव पोएम्स, जो इन्होंने एलिजाबेथ बॉयल के लिए लिखी थी अपनी सेकंड वाइफ के लिए। इसमें सीक्वेंस से 89 सोनेट्स लिखी गई है और इसका टाइटल जब ये पब्लिश हुई थी वो था अमोरेटी एंड एपिथैलेमियन। इन सोनेट्स में जो राइम स्कीम इन्होंने फॉलो किया है वो है A B A B B C B C C D C D E E. Amoretti sonnets के बाद में हमें ध्यान रखना है एपिथैलेमियन, जो कि इनका सबसे फेमस वर्क है 1595 का। जब इन्होंने एलिजाबेथ बॉयल के साथ में 1594 में शादी की थी उस वक्त इन्होंने ये वर्क लिखा था जो 1595 में पब्लिश हुआ था। इसका एक और नाम है nuptial song, N U P T I A L, nuptial song. ये एक ओड है, मतलब ओड की फॉर्म में इसे लिखा है अपनी वाइफ के लिए। इस वर्क को भी विलियम पॉन्सनबी ने ही पब्लिश किया था अमोरेटी सोनेट्स के साथ में ही 1595 में। इस वर्क में टोटल मिलाकर 365 लाइंस हैं और 24 स्टेंजाज हैं। हर स्टेंजा में 18 लाइन है, तो आप हिसाब लगा लो कितनी लाइंस होगी। फिर एपिथैलेमियन के बाद में इनका वर्क आता है प्रोथैलेमियन 1596 में। दोस्तों इस वर्क के बारे में आपको सिर्फ एक बात ध्यान में रखनी है कि टी एस इलियट जो ट्वेंटियथ सेंचुरी के फेमस क्रिटिक थे, उन्होंने अपने वर्क वेस्टलैंड में इस वर्क की एक लाइन, लाइन शामिल की है, sweet Thames run slowly till I end my song. फिर इन्होंने एक पास्टरल एलिजी भी लिखी है एस्ट्रोफेल, जो 1595 की थी। दोस्तों एस्ट्रोफेल के बारे में आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि ये एलिजी लिखी गई थी सर फिलिप सिडनी की डेथ पर। फिलिप सिडनी इनके साथ के पार्ट थे। सर वॉल्टर रॉली को भी ये काफ़ी पसंद करते थे, इसलिए उनके लिए भी एक पोएम लिखी है इन्होंने, Colin Clowes come home again 1595। इस वर्क को वो जो एलिजी थी एस्ट्रोफेल जो फिलिप सिडनी के लिए लिखी गई थी उसके साथ में पब्लिश करवाया था। लेकिन सर वॉल्टर रॉली के लिए ये जो वर्क इन्होंने लिखा था ये ऑटोबायोग्राफिकल टाइप का वर्क था। स्पेंसेरियन स्टेंजा के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो ये एक ऐसा स्टेंजा होता है जिसके अंदर 9 लाइंस होती है। 9 में से 8 लाइंस जो होती है वो आयम्बिक पेंटामीटर में लिखी जाती है, जबकि फाइनल लाइन आयम्बिक हेक्सामीटर में लिखी जाती है।
जिसके अंदर छह फीट्स होते हैं या फिर स्ट्रेसेस, जिसको अलेक्जेंड्राइन भी कहा जाता है। स्पेंसेरियन स्टेंजा की राइम स्कीम जो होती है वो होती है A B A B B C B C और लास्ट में सी, जो हेक्सामीटर में लाइन लिखी होती है उसकी राइम स्कीम होती है सी।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा जो भी मैंने फैक्ट समझा है। आगे हम लोग डिस्कस करेंगे मेटाफिजिकल पोएट्स को, जॉन डन को, मिल्टन को, सबको सेपरेटली। चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।